हेलो नमस्कार सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है BSC PRO CLASSES में। और उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ कि जिस प्रकार मैंने एग्जाम टाइम में आपकी थोड़ी सी हेल्प करने की कोशिश करी है वो कामयाब हुई है, क्योंकि बच्चों के फिजिक्स के पेपर हैं वो भी काफ़ी अच्छे गए हैं और मैथ के जो दो पेपर अभी तक गए हैं, जैसा मैंने आपको सिलेबस करवाया पढ़ाया था उससे कुछ भी बाहर नहीं गया, सब कुछ उसी के अंदर था। और ये मान लो कि बहुत अच्छे बच्चों के पेपर गए हैं। लेकिन अब सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आ रही है ना, प्रॉब्लम कि आज गुरुजी तेईस तारीख है और आपको पता है शाम को वीडियो बना रहा हूँ मैं, आपके पास अभी पहुँच रही, शाम को ही पहुँची है वीडियो। तो अब आपको पता है कि आज तेईस तारीख का टाइम है, कल चौबीस का दिन हमारे पास में है, कल चौबीस की रात मेरे पास में है। तो कम से कम मैं मान के चलूँ कि आपके पास से कम से भी कम एक दिन और एक रात, और आज की रात भी तो है, ठीक है, पर सोने का टाइम मान लो कम से कम एक दिन और एक रात मान लो आप, ठीक है, मतलब आपके पास चौबीस घंटे का टाइम तो है अभी आपके पास। तो सर आप एक बात बताओ, Dynamics को कैसे पढ़ें और उसका कोई तरीका है पढ़ने का, या फिर उसमें नंबर आ ही नहीं सकते, वो इतनी हार्ड है क्या? मतलब बच्चों की साइकोलॉजी मान लो कि बहुत ख़राब हो गई है। और अभी मेरे पास इतने सारे कॉल आए, अभी एक बच्चे का कॉल आया कि वो कह रहा है कि सर मेरे एल्जेब्रा का कॉम्प्लेक्स का पेपर इतना अच्छा नहीं हुआ है और मैं चाहता हूँ कि मेरे मतलब Dynamics में पूरे में से पूरे नंबर आए। तो मैंने उसको साफ-साफ बोल दिया कि पॉसिबल ही नहीं है। पॉसिबल क्यों नहीं है? क्योंकि अब जब सोचो आपका इतना सिंपल पेपर एल्जेब्रा का कॉम्प्लेक्स का आया था, उसमें आपके अच्छे नंबर नहीं आए, इसका मतलब आपने Dynamics भी नहीं पढ़ी, और अभी तक आपने Dynamics नहीं पढ़ी है तो फिर आप ये मान लो कि पूरे में से पूरे नंबर आने की तो सोचो ही मत, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं आपको कुछ दो चार बातें बताऊँगा जिससे क्या है कि आपको हाँ लगेगा हाँ वास्तव में ये बातें अच्छी हैं, इनको अप्लाई भी करनी चाहिए और हमें इसी प्रकार एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए। अब सुनो मेरी बात, अब मैं हर बार वही बात करता हूँ। देखो आपको पता है कि बच्चों में कैटेगरी डिवाइड है, मुझे पता है कि भैया फर्स्ट कैटेगरी के जो बच्चे हैं ना भाई, केस नंबर हमारे पास में क्या है, फर्स्ट केस नंबर फर्स्ट हमारे पास में है, वो बच्चे हैं जिन्होंने पहली, दूसरी और तीसरी पढ़ रखी है। ये एप्सिलॉन नहीं है यहाँ पे यार, तीन बनाना पड़ेगा, ठीक है। इसका मतलब है कि यहाँ पे छात्रों ने एक, दो और तीन से ज्यादा पढ़ रखी है यूनिट। अब इन बच्चों को क्या करना चाहिए कि वो ये भी कह रहे हैं कि सर एक बात बताओ, हमारे पास आज का टाइम है, कल का टाइम है, तो हम इन तीनों का रिवीजन भी कैसे करें? रिवीजन भी पॉसिबल नहीं है। अब रिवीजन करने का तरीका क्या होना चाहिए वो भी सुनो ध्यान से, ठीक है। ये तो हमारे पास केस नंबर फर्स्ट हो गया। केस नंबर सेकंड ऐसे भी है, जैसे ये मैं बात करता हूँ यहाँ पे केस नंबर सेकंड में कि कई बच्चों ने यहाँ पे एक पढ़ रखी है, दो पढ़ रखी है, ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल टू मान लो आप। <laughs> और इसी प्रकार मैं बात करता हूं आगे केस नंबर थर्ड में, तो केस नंबर थर्ड में तो ऐसे बच्चे हैं, ये मान के चलो कि जिन्होंने एक यूनिट भी मुश्किल से पढ़ रखी है, मतलब ये मान लो कि लेस देन इक्वल टू ये मान लो आप, समझ गए ना इसका मतलब क्या है? मतलब एक ही पढ़ रखी है लेकिन वो नहीं भी पढ़ रखी उसके बराबर पढ़ रखी है, इसका मतलब ये होता है। तो अब मैं ये मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ आप सभी को कि आपको करना क्या है। देखो मेरी बात सुनो, केस नंबर फ़र्स्ट वाले छात्र को टाइम बर्बाद बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, टाइम बर्बाद बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अब आपको ये करना चाहिए कि जो भी आपने एक्सरसाइज पढ़ी उस एक्सरसाइज के जितने भी आर्टिकल मैंने करवाए हैं नोट्स के अंदर, वो आर्टिकल आपको बिल्कुल ऐसे याद होने चाहिए, रटे हुए होने चाहिए। आर्टिकल हो गए। उसके बाद अब बच्चे ये पूछ रहे कि सर ये बताओ कि हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन करें तो उतने बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, अगर हम उनको करने बैठ गए तो हमारा टाइम तो ऐसे निकल जाएगा। मतलब एक एक जो अपनी यूनिट है उस एक यूनिट के अपन को सारे क्वेश्चन करने बैठ गए तो होगी टाइम पास। अब करना क्या है, सुनो मेरी बात। आपके पास में जो सोल्ड पेपर है ना, सोल्ड पेपर है ना, उसमें जो लास्ट ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं उसके अंदर क्या है, आपके बुक के एग्ज़ाम्पल भी हैं और साथ में क्वेश्चन भी हैं। बुक के एग्ज़ाम्पल भी है, क्वेश्चन भी है, और आपके पास में बुक तो Dynamics की होनी चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग क्या है, आपके पास में Dynamics की बुक होनी चाहिए। अब मेरे पास अभी एक बच्चे का कॉल आया कि सर बोलता है कि मेरे को मतलब नोट्स चाहिए। मैंने कहा नोट्स तो ले लो, लेकिन नोट्स में क्वेश्चन नहीं है, आप बिना क्वेश्चंस के कैसे इसको सोल्व करोगे? तो वो क्या कहता है बुक लानी पड़ेगी, लानी पड़ेगी। अब सोचो मैंने इतना चिल्ला चिल्ला कर पहले बोल देता है कि भाई बुक लानी पड़ेगी, लानी पड़ेगी, लेकिन फिर भी वही बात नहीं लाए, कोई बात नहीं। भाई आपने जो गलती करी है ना उसका परिणाम आपको ही भुगतना पड़ेगा, ना तो मेरे मेरे ऊपर कोई असर पड़ेगा ना किसी दूसरे के ऊपर फर्क पड़ेगा, आपके ऊपर ही फर्क पड़ेगा उस चीज का। तो सोल्व पेपर में से क्या करना है, एग्जाम्पल क्वेश्चन। अब इसके अलावा मेरी बात सुनो ध्यान से, बुक में एग्जाम्पल ऐसे होते हैं, क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसके आगे लिखा हुआ होता है कि 2014 में आया हुआ है, 15 में आया हुआ है, 10 में आया हुआ है, उन क्वेश्चंस को छोड़ने की कोशिश भी मत करना। अब मुश्किल से क्या होंगे, यूनिट नंबर फ़र्स्ट जो हमारे पास में मुश्किल से उसमें 10 से 12 सवाल, 15 सवाल ऐसे होंगे जो एग्जाम्पल ऐसे होंगे और जो अपने क्वेश्चन ऐसे होंगे, उनको कर लेना। सेकंड में भी ये काम करना, थर्ड में भी आपको यही काम करना है, जिन बच्चों ने तीनों यूनिट पढ़ रखी है। और जिन बच्चों ने दोनों यूनिट पढ़ रखी है वो भी यही काम करने। लेकिन अब जिन बच्चों ने एक भी यूनिट अभी तैयार नहीं करी है उनको कुछ पता ही नहीं है कि आर्टिकल क्या होते हैं और किस प्रकार से पढ़ना है, क्या करना है। मेरी बात ध्यान सुनो, Dynamics का पूरा कंटेंट जो है, पूरा कंटेंट मतलब है कि मैंने Dynamics की दो यूनिट, यूनिट नंबर फ़र्स्ट और सेकंड, यूट्यूब पे इसकी revision class free of cost available करवा रखी है। कोई कोर्स लेने की जरूरत नहीं है आपको, फ्री ऑफ कॉस्ट आप पढ़ सकते हो। और आप देखना, आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी जहां पे आपको Dynamics BS third year के नाम से आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी। यूट्यूब चैनल की बात कर रहा हूं मैं, यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां जाके देख लेना। सात से आठ लेक्चर हैं, उसमें दो यूनिट आपकी कंप्लीट करवा रखी है मैंने, कंप्लीट एकदम, ठीक है। और कई बच्चे बोल रहे हैं कि सर हमें नोट्स की रिक्वायरमेंट है, नोट्स मैंने आज से कम से कम पंद्रह दिन पहले ही टेलीग्राम पे अपलोड कर दिए थे। फिर जिसके पूरे नोट्स हैं वहाँ पे, मैथ के पूरे नोट्स हैं, ठीक है, और केमिस्ट्री के मैं डाल दूँगा। BSc3rdyear की बात कर रहा हूँ, और बीएससी सेकेंड ईयर का तो पूरा कंटेंट अवेलेबल ही है वहाँ पे। तो यहाँ पे नोट्स के लिए जिन्होंने कोर्स ले रखा है और जिन्होंने कोर्स नहीं भी ले रखा है, मेरे से मैसेज करके ये नहीं बोले कि सर नोट्स दो, नोट्स दो। आपके पास टेलीग्राम अवेलेबल है, टेलीग्राम आपने ज्वाइन कर रखा है तो टेलीग्राम से ले लो ना नोट्स, क्या दिक्कत है। सारे नोट्स टेलीग्राम पे मैंने डाल दिए हैं ऑलरेडी, ठीक है। और टेलीग्राम पे नोट्स लेने का तरीका बताऊं क्या है तरीका। जैसे मान लो कि आपने टेलीग्राम पे नोट्स से, मतलब टेलीग्राम पे अपना चैनल सर्च करा BSc PRO classes, ठीक है। अब सर्च करते जैसे आप चैनल पे क्लिक करोगे ना, क्लिक करते ही वहां पे काफी सारे ऑप्शन खुल जाएंगे आपके पास में। उसमें एक ऑप्शन आएगा फाइल का, फाइल का एक ऑप्शन आएगा। उस फाइल के ऑप्शन में सारी पीडीएफ आपको एक साथ दिख जाएगी। तो BSc3rdyear के ऊपर डाली हुई मैंने पीडीएफ है, ऊपर ले लेना, और सेकंड ईयर के नीचे की तरफ है तो वहां से देख लेना। तो बताओ अब Dynamics का जो पेपर है ना, मैंने कहा कि लास्ट दो दिन में तैयारी कैसे करनी है, तो ये तरीका है। जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ रखा ना, मैं क्या कर रहा हूँ, पढ़ना पड़ेगा और पढ़ो यहाँ से, कम से कम दो मिनट तो पढ़ के जाओ। और जो अपने नोट्स है उसमें जितने भी क्वेश्चंस थे सारे को सोल्व करना है, एग्जाम्पल करना है। ये मान लो कि लगा दो पूरी जान, क्योंकि अब ये आज का टाइम है, कल का टाइम है और परसों की रात, अब ये टाइम आपके पास बचा हुआ है, ठीक है। राजस्थान यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ मैं, और बाकी और भी यूनिवर्सिटी है जैसे अपने ब्रज हो गई और शेखावाटी हो गई, इनकी एग्जाम भी चालू होने वाली है, किसी की एक तारीख से, किसी की पाँच से है। तो उनको भी मैं यही बात बोलूँगा कि Dynamics में सबसे बेस्ट तरीका यही है कि पहले आर्टिकल समझो, आर्टिकल समझने के बाद में तुरंत बाद आप एग्जाम्पल करो। एग्जाम्पल करने का तरीका सीख लो, एग्जाम्पल को बिना देखे करना है, ऐसे नहीं एग्जाम्पल पढ़ लिया, साइड में आंसर लिखा हुआ है उसको देख लिया, हाँ भाई आ गया, उसको आना नहीं कहते। एग्जाम्पल को पढ़ो और फिर आंसर लिखो। चाहे आप पूरी एक्सरसाइज में पांच ही सवाल करके जाओ, पांच ही, लेकिन पांचों को अगर बिना देख करके जाओगे ना आप, तो आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल इतना हाई रहेगा कि कोई ऐसा सवाल भी आ जाएगा ना जिससे आप नहीं कर पाओगे, उसको भी आप कर दोगे। बिना देखे का प्रैक्टिस का ये थोड़ा परिणाम अलग निकलता है। और देख देख के करोगे तो सब कुछ समझ में आ जाएगा, लेकिन जैसे एग्जाम में जाओगे क्वेश्चन पढ़ा, समझ में नहीं है क्या करना है इसके अंदर, बस ये कहानी रहती है, ठीक है। समझ में आ गया होगा प्रॉपर तरीके से आपको। और बाकी आप सभी का सपोर्ट है तो वीडियो को आप लाइक भी करो, शेयर भी करो, अच्छा लग रहा है कंटेंट, ठीक है। मैं आपकी कोशिश कर रहा हूँ मैं अपनी तरफ से, बाकी मैं देखता हूँ बहुत सारे बच्चे नेगेटिव कमेंट भी करते हैं, पॉजिटिव कमेंट भी करते हैं, लेकिन उससे अपने ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, कुछ भी नहीं पड़ेगा। मैं अपना काम कर रहा हूँ, ठीक है, बाकी आप अपना काम करते रहिए। अब नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।